Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम सीखेंगे Page Setup का यूज़ करते हुए किसी भी शीट को प्रिंट करने से पहले उसका मार्जिन कैसे सेट किया जाता है और इसके अलावा पेज पर हेडर और फुटर लगाना भी सीखेंगे। अभी तक पिछली वीडियो में हम Page Setup के कुछ ऑप्शंस आपको क्लियर करा चुके हैं। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं कि किसी भी पेज पर मार्जिन कैसे लगाते हैं। इसके लिए हमें पेज लेआउट में Page Setup में जाना होगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मार्जिन। देखिए मार्जिन में यहाँ आपको लेफ्ट मार्जिन दिखाई दे रहा है, इधर राइट मार्जिन, ये टॉप मार्जिन और ये बॉटम मार्जिन। मार्जिन वो एरिया होता है जो हम पेज के चारों तरफ खाली छोड़कर चलते हैं, यानी जब हम कोई प्रिंट निकालते हैं तो उसमें वर्किंग एरिया होता है और वर्किंग एरिया के अलावा जो चारों तरफ खाली जगह छोड़ी जाती है उसको बोला जाता है मार्जिन। तो देखिए लेफ्ट साइड में आपको कितना स्पेस छोड़ के चलना है उसे बोलेंगे हम लेफ्ट मार्जिन, राइट साइड में आपको कितना स्पेस छोड़ के चलना है उसे बोलेंगे हम राइट मार्जिन, टॉप में आपको कितना स्पेस छोड़ना है और बॉटम में कितना स्पेस छोड़ना है, तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं चारों तरफ। देखिए सबसे पहले हम सीख लेते हैं टॉप मार्जिन कैसे लगाते हैं। मैंने देखिए यहाँ पर किया, इसको टू इंचेस किया और उसके बाद यहाँ से print priview पे हम चले गए। तो देखिए आपको क्या होगा, यहाँ पर ऊपर साइड में जो मार्जिन दिखाई देगा वो टू इंचेस दिखाई देगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक जो मार्जिन है वो टू इंचेस मार्जिन आपको दिखाई दे रहा है। फिर से हम Page Setup पे जाएंगे, देखिए फिर से मार्जिन पे जाएंगे और यहाँ से जाकर इसको अगर हम वन इंच कर देते हैं और ओके कराते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको मार्जिन जो दिखाई देगा वो वन इंच दिखाई देगा। इसी तरह से अगर आप लेफ़्ट साइड में मार्जिन देखिए, यहाँ पर इसकी जगह पर इसको डिलीट करने के बाद यहाँ पर टू इंचेस कर देते हैं और ओके करा देते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको जो मार्जिन दिखाई देगा लेफ़्ट साइड में वो टू इंचेस दिखाई देगा। तो इस तरह से पेज के चारों तरफ लेफ़्ट राइट टॉप बॉटम आप मार्जिन सेट करना चाहें तो कर सकते हैं, इसको जितना आप मर्जी चाहें उतना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं हेडर और फुटर के बारे में। देखिए हेडर मीन्स होता है कि अगर आपने कोई पेज के ऊपर साइड में हेडर लगा रखा है तो आप उस हेडर को कितना टॉप से नीचे की तरफ देखना चाहते हैं। तो इसके लिए देखिए पहले हमें हेडर लगाना पड़ेगा, फिर आप समझ पाएंगे कि हम किस तरह से यहाँ से हेडर और फुटर का भी मार्जिन सेट करते हैं। इसके लिए देखिए यहाँ पर हम header and footer में जाते हैं और यहाँ पर कस्टम हेडर से जाने के बाद यहाँ पर लेफ्ट सेक्शन में हम टाइप कर देते हैं IICA। Left section, centre section और राइट सेक्शन आपको तीन सेक्शन दिखाई देंगे। मतलब ये जो आपको ऊपर का एरिया दिखाई दे रहा है, आप अगर कोई टेक्स्ट लेते हैं तो उसको लेफ्ट साइड में दिखाना चाहते हैं, राइट साइड में दिखाना चाहते हैं या सेंटर में दिखाना चाहते हैं। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर लिया है लेफ्ट साइड में, उसको ओके कराया है। एक बार और जब हम ओके करेंगे तो आप देखेंगे आपको लेफ्ट साइड में ऊपर IICA लिखा हुआ दिखाई देगा। Page Setup में जाएंगे, फिर से मार्जिन में जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पर जो आपको हेडर दिखाई दे रहा है उसमें आपको टॉप साइड से पॉइंट टू फाइव का स्पेस दिखाई दे रहा है। अगर मैं पॉइंट टू फाइव की जगह पर इसको पॉइंट फाइव कर देता हूँ और ओके कराता हूँ तो आप देखेंगे ये जो IICA है वो टॉप से पॉइंट फाइव स्पेस लेकर आ जाएगा।
Page setup में जाएंगे, फिर से देखिए मार्जिन में जाने के बाद अगर मैं इसको यहाँ से वन इंच कर देता हूँ और ओके कराता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ से जो IICA है वो थोड़ा और नीचे आ चुका है। देखिए इस शीट के पीछे आ रहा है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। Page setup में जाएंगे, इसको मैं थोड़ा सा फिर से कम करके दिखाता हूँ आपको। देखिए मैंने यहाँ पर पॉइंट फाइव किया, ओके कराया तो आप देखेंगे आपको IICA यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से हम हेडर और फुटर के अंदर मार्जिन सेट करना चाहें तो कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर जो भी आपने हेडर लगाया है आप उसको कितना ऊपर से नीचे की तरफ देखना चाहते हैं, या इसी तरह फुटर अगर आप लगाते हैं तो फुटर आप नीचे से कितना ऊपर की तरफ देखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है सेंटर ऑन पेज। इसका मतलब है कि अगर आप हॉरिजॉन्टली यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं तो जो आपको यहाँ पर पीछे ये मैटर दिखाई दे रहा है, जब आप इसको ओके करेंगे तो ये मैटर आपको लेफ्ट और राइट दोनों साइड से बराबर दिखाई देगा। मतलब जितना स्पेस आपको यहाँ दिखाई दे रहा है उतना ही स्पेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा, यानी दोनों तरफ से बराबर करके चलेगा। Page setup में जाएंगे, मार्जिन में जाने के बाद अगर हम इसको यहाँ से हटा देते हैं, ओके कराते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर जो आपका स्पेस है बहुत कम है, यहाँ बहुत ज़्यादा स्पेस है, यानी कि लेफ्ट साइड से आपको अलाइन करके दिखाएगा। Page setup में जाएंगे, उसके बाद मार्जिन्स में जाने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा वर्टिकली। अगर हम वर्टिकली इसको सिलेक्ट करते हैं इसका मतलब होता है कि जितना स्पेस हम ऊपर चाहते हैं उतना ही स्पेस हम नीचे चाहते हैं। जब मैं ओके कराऊंगा तो आप देखेंगे जो आपका मैटर था वो मैटर जितना ऊपर से अलाइन होकर आया है उतना ही नीचे से अलाइन होकर आएगा। मतलब दोनों तरफ बराबर स्पेस दिखाई देगा, टॉप में भी और बॉटम में भी। तो इस तरह से हम मार्जिन सेट कर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं header and footer के बारे में। देखिए हेडर के लिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ से कस्टम से जाने के बाद आप हेडर लगा सकते हैं। लेफ्ट सेक्शन में अगर कुछ लिखना चाहते हैं, सेंटर में कुछ लिखना चाहते हैं या राइट साइड में कुछ लिखना चाहते हैं तो आप उसको लगा सकते हैं, या डायरेक्टली आप यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है इंसर्ट नंबर ऑफ पेजेस। अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं और ओके कराते हैं, एक बार और ओके करेंगे तो आपको यहाँ पर पेज नंबर भी दिखाई देगा। Page setup से जाकर header and footer पे जाना है। अगर आप header and footer को हटाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ से आपको उसको नन करना होगा। नन करने के बाद जब आप ओके कराएंगे तो आपको यहाँ हेडर साइड में कुछ भी दिखाई नहीं देगा। बिल्कुल इसी तरह से देखिए यहाँ पर हमने फुटर में लगा रखा है। Page setup से जाने के बाद यहाँ नीचे ऑप्शन मिलेगा आपको फुटर, और यहाँ से जाने के बाद आप नन में जाएंगे और ओके करा देंगे तो आप देखेंगे यहाँ से फुटर भी आपको दिखाई नहीं देगा। तो इस तरह से header and footer पर जाकर आप हेडर सेक्शन में हेडर लगा सकते हैं और जो फुटर सेक्शन है वहाँ से जाकर फुटर लगा सकते हैं। इसके बाद देखिए नीचे ऑप्शन आपको मिलेगा different odd and even pages. इसका मतलब होता है कि अगर आप ऑड पेज पर अलग से हेडर लगाना चाहते हैं जबकि इवन पेज पर आप अलग लगाना चाहते हैं तो अलग-अलग दोनों पे हेडर और फुटर लगा सकते हैं। इसी तरह से डिफरेंट फर्स्ट पेज, इसका मतलब ये है कि आप फर्स्ट पेज पे हेडर अलग लगाना चाहते हैं और बाकी के जितने भी पेजेस हैं उस पर आप अलग हेडर लगाना चाहते हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.